पूर्व अग्निवीरों को CISF, BSF में 10 प्रतिशत आरक्षण। पहले बैच को आयु सीमा में पाँच साल की छूट मिलेगी। फिजिकल टेस्ट नहीं देना होगा। अग्निवीर पर केंद्र सरकार के फैसले के दो साल बाद CISF और बीएसएफ ने गुरुवार को पूर्व अग्निवीरों को 10 प्रतिशत आरक्षण देने का ऐलान किया। इसके लिए तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। जल्द ही नियम लागू किए जाएंगे। बीएसएफ डीजी नितिन अग्रवाल और CISF डीजी नीना सिंह ने ये जानकारी दी। दरअसल 18 जून 2022 को गृह मंत्रालय ने इस संबंध में नोटिफिकेशन जारी किया था। इसमें कहा था कि सीएपीएफ और असम राइफल्स में पूर्व अग्निवीरों को 10 प्रतिशत आरक्षण दिया जाएगा। सीएपीएफ के अंतर्गत बीएसएफ, सीआरपीएफ, आईटीबीपी, एसएसबी और CISF आर्म्ड आती हैं। CISF बोली, पहले बैच में पाँच साल तो अगले बैच में तीन साल की छूट। CISF डीजी नीना सिंह ने कहा, भविष्य में कांस्टेबलों की सभी भर्तियों में पूर्व अग्निवीरों के लिए 10 प्रतिशत नौकरियां आरक्षित की जाएंगी। फिजिकल टेस्ट नहीं देना होगा, उम्र में छूट दी जाएगी। पहले बैच को आयु में छूट पाँच साल रहेगी, लेकिन अगले बैच से ये छूट केवल तीन साल ही होगी। बीएसएफ डीजी नितिन अग्रवाल ने कहा, अग्निवीर योजना से जवानों को चार साल का अनुभव मिला है। वे पूरी तरह से अनुशासित और प्रशिक्षित हो चुके हैं। ये बीएसएफ के लिए बहुत अच्छा है। ट्रेनिंग के बाद सेलेक्टेड अग्निवीरों को सीमा पर तैनात किया जाएगा। जानिए क्या है अग्निपथ स्कीम। सरकार ने 2022 में अग्निपथ स्कीम लॉन्च की थी। इसके तहत आर्मी, नेवी और एयरफोर्स में चार साल के लिए नौजवानों को कॉन्ट्रैक्ट पर भर्ती किया जाता है। चार साल में छह महीने की ट्रेनिंग भी शामिल है। चार साल बाद अग्निवीरों को उनकी क्षमता के आधार पर रेटिंग दी जाएगी। इसी मेरिट के आधार पर 25 प्रतिशत अग्निवीरों को परमानेंट सर्विस में लिया जाएगा। बाकी लोग वापस सिविल दुनिया में आ जाएंगे। इस स्कीम में ऑफिसर रैंक के नीचे के सैनिकों की भर्ती होगी, यानी इनकी rank personnel below officer rank यानी पीबीओआर के तौर पर होगी। इन सैनिकों की रैंक सेना में अभी होने वाली कमीशन ऑफिसर और नॉन कमीशन ऑफिसर की नियुक्ति से अलग होगी। साल में दो बार रैली के जरिए भर्ती की जाएगी। अग्निवीर बनने के लिए 17.5 साल से 21 साल का होना जरूरी है। साथ ही कम से कम दसवीं पास होना जरूरी है। दसवीं पास भर्ती होने वाले अग्निवीरों को चार साल की सेवा पूरी करने के बाद बारहवीं के समकक्ष सर्टिफिकेट दिया जाएगा।